Karan Kundra और शमिता शेट्टी के relationship के खबरों को सुनकर आखिरकार Raqesh Bapat का क्या है हाल, ये जानना है बहुत ज़रूरी। राकेश क्या सोचते हैं Karan और शमिता के रिश्ते को लेकर, आइए इस बात का खुलासा करने वाली हूँ इस वीडियो में। तो ध्यान से देखिए वीडियो, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो करें, स्निगी स्निग्धा के नाम से मौजूद हूँ मैं। अब आपको बता दूं कि वेल, Karan Kundra और शमिता शेट्टी का नाम लगातार काफ़ी टाइम से bigg boss के घर में जोड़ा जा रहा है, चाहे वो राखी सावंत हो, चाहे वो राजीव अदातिया हो, कई बार, अ, जोड़ते हैं लोग ऐसे नाम। हालांकि कई लोग मतलब मज़े मज़े में नाम जोड़ते हैं तो वो काफ़ी फ़नी सा होता है ऑल्दो, लेकिन आखिरकार Karan Kundra और शमिता शेट्टी के बीच में वाकई रिश्ता है या नहीं? आपको बता दूं तो जब भी ऐसा कुछ होता है, शमिता हमेशा से उसे नज़रअंदाज करती हैं और ये बात उन्होंने कई बार कही है कि राकेश को ये बात बुरी लगेगी। इवन वो अपनी मम्मी से भी जब उनकी बातें चल रही थी, उन्होंने राकेश के बारे में ख़ास तौर पर पूछा, उनके हालचाल के बारे में। इससे साफ जाहिर होता है कि शमिता, अ, असल में कुछ भी फील नहीं करती है Karan के लिए, बल्कि उनकी फीलिंग्स राकेश के लिए ही है। ऐसे में अगर आपको याद होगा तो अभी रिसेंटली घर के अंदर एस्ट्रोलॉजर आए थे, तो उन्होंने भी ये कहा था कि बहुत जल्द अब जो शमिता की लाइफ में जो relationship जिसमें वो आगे जाएंगी वो काफ़ी अच्छा होगा और उनके लिए काफ़ी सुलझा हुआ होगा। तो ऐसी तारीफ़ें भी मिली थी, यानी कि कहीं ना कहीं ये इंडिकेशन Raqesh Bapat की तरफ ही था। और जैसा कि आपको बता दूं कि फ़िलहाल Raqesh Bapat से इंटरव्यू के दौरान पूछा गया है एक सवाल, Karan और शमिता के नाम जोड़ने पर उनके क्या है फीलिंग्स। तो राकेश बोलते हैं कि वो हा-, काफ़ी बार हंसते हैं क्योंकि उनको ये सारी चीज़ें मजाक में लगती हैं और उनका ये कहना है कि bigg boss का वो घर है, वहाँ पर ये सब चीज़ों का होना बहुत नॉर्मल है और बहुत ऑब्वियस है। ऐसे में नाम जोड़े जाते हैं, लेकिन मुझे पता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है और ये सब सिर्फ और सिर्फ एक मजाक का पार्ट है। इस वजह से मैं जब भी ऐसा सुनता हूँ तो मुझे सिर्फ हंसी आती है। तो ऐसे में Raqesh Bapat बहुत ही क्लियर है कि ऐसा कुछ भी नहीं है Karan और शमिता के बीच में। यहाँ तक कि यहाँ, अ, राकेश का कहना है कि शमिता बहुत सुलझी हुई हैं, बहुत अच्छा गेम खेल रही हैं और कहीं ना कहीं शमिता सुलझी हुई है, इस वजह से हम दोनों bigg boss OTT में मिले थे और हम दोनों का इंटरेक्शन हुआ और हम दोनों कनेक्शन हम दोनों ने फील किया और यही रीज़न है कि हम दोनों इस रिश्ते को लेकर आगे बढ़ रहे हैं। हालांकि अब आपको बता दूं कि राकेश जो है बस ईगरली वेट कर रहे हैं कि शमिता शेट्टी के हाथों में बस bigg boss 15 की चमचमाती हुई ट्रॉफी आ जाए और राकेश के अकॉर्डिंगली शमिता ही डिजर्व करती हैं bigg boss 15 को जीतना। तो वेल, राकेश यहाँ पर, अ, इंटरव्यू के दौरान ये खुलासे करते हुए नजर आ रहे हैं। अब इस पर आपके क्या हैं रिएक्शंस, कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपको कितनी पसंद आती है शमिता और राकेश की जोड़ी? क्या bigg boss के घर के बाहर आप देखना चाहेंगे इन्हें शादी करता हुआ देखकर आप कितने खुश होंगे? ये भी हमें बताइएगा हमारे कमेंट सेक्शन में। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें चैनल के साथ।